दोस्तों हमारे चैनल के एक व्यूवर्स ने मुझे पर्सनली कमेंट करके एक क्वेश्चन पूछा है और उनका क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन कभी ना कभी आपसे भी जरूर पूछा जा सकता है। दोस्तों उनका क्वेश्चन ये पूछा था, जब उन्होंने किसी कंपनी में आज से एक साल पहले जॉब के लिए अप्लाई किया था एज ए अकाउंटेंट की पोस्ट पे, तो वहां पर इंटरव्यूअर ने उनसे एक क्वेश्चन पूछा भी उनको इस टाइप का एक इनवॉइस दे दिया गया था, पेपर इनवॉइस था, हालांकि इनवॉइस ये नहीं था, सेम इसी टाइप का इनवॉइस था, सेम क्वेश्चन है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन उनका ये था भी इस इनवॉइस के आधार पे कस्टमर से सौ रुपये ज़्यादा ले लिए, आप इसका क्रेडिट नोट कैसे इशू करोगे और उसकी Tally Prime सॉफ्टवेयर में एंट्री कैसे करोगे। हालांकि उस वक्त टैली डॉट ई आर पी नहीं था, आज के टाइम में Tally Prime चल रहा है, कोई फर्क नहीं है, एंट्री करने का प्रोसेस दोनों सॉफ्टवेयर में सेम ही है। तो उन्होंने जो एंट्री करी थी, उन्होंने एंट्री में क्रेडिट नोट भी इशू कर दिया था, लेकिन उनका जो क्रेडिट नोट इशू किया था वो उनको गलत मानते हुए उसको इंटरव्यू में रिजेक्ट कर दिया गया। तो दोस्तों कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमारे व्यूअर्स ने उसका किस टाइप से रिप्लाई दिया था वो भी इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उनका जो वास्तव में जो उन्होंने जो क्रेडिट नोट इशू किया था वो वाकई में गलत था। सही क्वेश्चन क्या होगा ये आज की इस वीडियो में आपको मैं प्रैक्टिकली करके बताऊंगा। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए एक नए अकाउंटेंट के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहीं ना कहीं अक्सर ऐसे क्वेश्चन अकाउंट की जॉब में पूछे जाते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो को स्किप मत करना। दोस्तों वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में शेयर भी कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारे आने वाली हर नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों इस टाइप का इनवॉइस था उनके पास जो उनको दिया गया था हमारे चैनल के व्यूवर्स को। तो उनमें यही पूछा था कि भी एक इनवॉइस है, अब सेम उसी की तर्ज पे मैंने ये इनवॉइस जनरेट किया है, डमी इनवॉइस है। मैंने भी यहाँ पर एक मई 2021 में इनवॉइस बनाया है, पार्टी का नाम श्याम ट्रेडिंग कंपनी है और हमने इसको कीबोर्ड दिए दस पीस और जो टोटल वैल्यू है इस इनवॉइस की वो सात हजार रुपये की है। अगर हम बात करें भी अब इस कस्टमर से हमने सौ रुपये ज़्यादा ले लिए, यानी कि एक्चुअल में छः हजार नौ सौ रुपये लेने थे, गलती से इनवॉइस है जो सात हजार रुपये का बन गया। अगर हम पर पीस की बात करें तो यानी कि सात हजार दस पीस का रेट है, इसका मतलब सात सौ रुपये पर पीस का रेट हो गया, जबकि छह सौ नब्बे रुपये एक पीस का हमने चार्ज करना था। लेकिन इनवॉइस हमने जनरेट कर दिया है, बाद में हमें पता चला कि हमने सौ रुपये कस्टमर से ज़्यादा ले लिए। तो इस कंडीशन में हमें क्रेडिट नोट इसका इशू करना है। तो जो हमारे व्यूवर्स ने जो किया था वो इस तरीके से किया था, उसको आपको मैं बता देता हूँ मैं कि उनका जो क्रेडिट नोट इशू करने का जिस टाइप से किया था उन्होंने, मैं आपको चेंज मोड हम करते हैं। उसके बाद सबसे पहले हम यहाँ पे Credit Note लेंगे और Credit Note के लिए हम एफ सिक्स यूज़ करते हैं, एल्ट एफ सिक्स, और उसके बाद में इसका मोड हम चेंज करेंगे कंट्रोल एच के साथ, और इसमें एज ए अकाउंटिंग इनवॉइस पे, सॉरी इसमें चेंज मोड हम एज ए वाउचर लेंगे। और उसके बाद में जो इनवॉइस इशू किया था श्याम ट्रेडिंग कंपनी, उन्होंने हंड्रेड रुपीज़ की एंट्री करी ऑन अकाउंट करके, और उसके बाद में यहाँ पर उन्होंने एक लेज़र बना दिया रेट डिफरेंस का, और अंडर में इसको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस रखते हुए और इसको जीएसटी इसका नोट एप्लीकेबल रखा और इसको वाउचर को सेव कर दिया, और इस तरीके से ये Credit Note इशू कर दिया। तो दोस्तों आपके माइंड में भी क्या यही चल रहा है अभी इस इनवॉइस के आधार पे इसका जो सौ रुपये का Credit Note है वो इसी टाइप से इश्यू होना चाहिए, लेकिन जो व्यूवर्स थे हमारे उन्होंने इसी टाइप की एंट्री करी थी और उनको रिजेक्ट कर दिया गया। तो दोस्तों वास्तव में ये जो एंट्री है ये इस इनवॉइस के आधार पर इस टाइप की ट्रांजैक्शन नहीं होगी, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है ये टैक्सेबल प्रोडक्ट है। सबसे पहले तो आपको ये बात का ध्यान में रखना है, अगर आप टैक्सेबल प्रोडक्ट का रेट डिफरेंस देते हो तो आपको साथ में जीएसटी का भी ट्रीटमेंट करना होता है, यानी कि एसजीएसटी और सीजीएसटी को भी वापस अपने रिफंड करोगे। तो दोस्तों हम बात करते हैं अब इसका ओरिजिनलिटी और रियलिटी Credit Note जो बनना चाहिए था वो किस टाइप का बनना चाहिए था। तो सबसे पहले हम उस एंट्री को डिलीट करेंगे एक बार हम। दोस्तों ये इनवॉइस की एंट्री यहाँ पर मैंने कर रखी है, जो इनवॉइस अभी आप देख रहे हो ये वाला इनवॉइस है, इसकी एंट्री टैली सॉफ्टवेयर में करी हुई है, कीबोर्ड है, सेम वही ट्रांजैक्शन आप देख रहे हो, दस पीस है और टोटल सात हजार रुपये की वैल्यू है। और ये जो Credit Note इशू किया था सिंपल Credit Note की तरह इशू हो गया, लेकिन ये गलत है, इसको हम करते हैं यहाँ से एल्ट डी के साथ डिलीट। और अब इसका जो वास्तव में जो Credit Note बनना है वाउचर पर हम जाएंगे और रहेगा हमारा Credit Note ही, इसमें कोई इशू नहीं है। अब बाद में सबसे अब हम करेंगे क्या, अब मान लीजिए मैं दो तारीख को दो पाँच को इशू करता हूँ तो सम ट्रेडिंग कंपनी को तो क्रेडिट तो हंड्रेड रुपीज से करना ही करना है, ये यहाँ तक तो ट्रांजेक्शन बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर चाहे आप ऑन अकाउंट करो या अगेंस्ट रेफरेंस करो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगेंस्ट रेफरेंस का मतलब जो इनवॉइस था उसके अगेंस्ट में आप Credit Note इशू कर रहे हो। अब उसके बाद में अब यहाँ पर मान लीजिए आपने रेट डिफरेंस का लेजर बना दिया, रेट डिफरेंस का अगर आपने लेजर अलग से क्रिएट कर भी दिया कोई बात नहीं है, लेकिन दोनों तरीका आपको मैं बताता हूँ। अगर आपने रेट डिफरेंस के नाम से लेजर क्रिएट किया तो उसका सबसे पहले आपको पूरा नाम लिखना पड़ेगा भी rate difference computer parts GST अठारह परसेंट। आप इस नाम से लेजर क्रिएट करोगे और अंडर में इसको रखोगे सेल काउंट।
आपको इस टाइप का लेजर, अगर आप रेट डिफरेंस के नाम से अलग से लेजर क्रिएट करना चाहते हो तो, अगर आप सेम नाम से नहीं करना चाहते हो तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा जो आपने सेल में जो लेजर आपने बनाया था, सेल का लेजर का मतलब आप सबसे पहले वो ट्रांजेक्शन देखते हैं सेल वाली, कीबोर्ड पे जाएंगे और ये जो हमने लेजर बनाया था सेल का भी कंप्यूटर पार्ट सेल्स जीएसटी 18%, तो आप वापस इसी लेजर को भी डेबिट कर सकते हो, क्योंकि अब एक्चुअल में हमारी जो सेल थी वो सौ रुपये से ज़्यादा होगी थी, लेकिन हमें कम करनी है, तो हमारी जो वापसी जो सेल है वो भी हमें वापस डेबिट ही करनी है, तो हम इस सेल के लेजर को ही वापस में डेबिट करेंगे। आपको अलग से कोई लेजर क्रिएट करने की जरूरत नहीं है अगर आप किसी Taxable Invoice के अगेंस्ट में रेट डिफरेंस का क्रेडिट नोट इश्यू कर रहे हो तो। उसके बाद में वापस हम एल्ट एफ सिक्स यूज़ करेंगे और इसका मोड हम चेंज कर लेंगे, एज ए ऑप्शन करेंगे और अब वापस हम श्याम ट्रेडिंग कंपनी को सौ रुपये से क्रेडिट करेंगे, अगेंस्ट रेफरेंस रहेगा। और उसके बाद में हमने जो कंप्यूटर पार्ट जीएसटी 18% सेल वाला जो लेजर है यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे Sale Taxable. अब उसके बाद में आपको आइटम को इग्नोर यहाँ पर कर देना है। अब यहाँ पर आपको पूरा का पूरा सौ रुपये नहीं रखना, जबकि सौ रुपये में 18% का जीएसटी इंक्लूड है, तो यहाँ पर हमें टैक्सेबल वैल्यू लिखनी है, तो यानी कि सौ अठारह परसेंट इसमें शामिल है, तो सौ मल्टीप्लाई सौ डिवाइडेड वन एटीन, तो यानी कि चौरासी रुपये और पिचहत्तर पैसे ही हमारी जो सेल है वो डेबिट होएगी। और उसके बाद में हमारा जो सीजीएसटी का लेजर है वो हम इसको भी आधा करेंगे, पंद्रह पॉइंट टू फाइव डिवाइडेशन बाई दो, और उसके बाद में हमारा एस जी एस टी लेजर इसको भी हम सात रुपये और तिरसठ पैसे के साथ करेंगे और डिफरेंस है जो हमारा राउंड ऑफ हो जाएगा, राउंडेड ऑफ का ये इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस रहेगा, इस पर जीएसटी कोई नहीं लग रही, नॉट एप्लीकेबल करेंगे और ये एक रुपये इस टाइप का हो जाएगा। अब इसको हम प्रोवाइड जीएसटी डिटेल आप यस करोगे तो अब इसके अंदर रीजन ऑफ इशू नोट, यानी कि अभी आपने जो क्रेडिट नोट इशू किया है उसका रीजन क्या है, अभी आपको कोई सेल रिटर्न है, कोई फर्स्ट सेल डिस्काउंट है, कोई चार्ज इन पीओएस है, तो अगर आप ये तो हमारा रेट डिफरेंस है, रेट डिफरेंस के अंदर ऑप्शन नहीं है तो हम इसको सेवन नंबर ऑप्शन अदर्स में यूज करेंगे। अब ऑप्शन आएगा यहाँ पर बायर्स डेबिट नोट, अगर आपने कोई बायर्स ने अगर आपको कोई डेबिट नोट इशू किया तो आप लिख सकते हो, otherwise buyer debit note issue कर नहीं सकता क्योंकि सेल आपने करी है तो आप ही क्रेडिट नोट इशू करोगे। तो आप यहाँ पर इनको हम कर देंगे डेट को, ये डेबिट नोट को और डेट को दोनों को स्किप करेंगे और इस वाउचर को हम करेंगे सेव और इसको हम यहाँ से इसको कर देंगे एक्सेप्ट। तो दोस्तों ये इस टाइप की एंट्री हमारी होनी है। और वापस हम इस ट्रांजेक्शन को देखेंगे, इस टाइप की ट्रांजैक्शन रहेगी। हम कस्टमर को तो सौ रुपये से क्रेडिट करेंगे और उसके बाद में हमारा जो कंप्यूटर सेल पार्ट है उसको हमने डेबिट किया है चौरासी रुपये पचहत्तर पैसे से, सी जी एस टी को लेजर को भी डेबिट किया है, एस जी एस टी लेजर को भी डेबिट किया है। तो इस टाइप की जो ट्रांजैक्शन होती है जो रेट डिफरेंस की, हम इस टाइप से करते हैं। तो क्योंकि दोस्तों अब इस टाइप की जो ट्रांजैक्शन होती है इसका कहीं ना कहीं इफेक्ट हमारे G S T R three B पे भी, G S T R one पे भी रहता है, क्योंकि हमने जो इशू किया है उसका सारा का सारा इफेक्ट हमारा जी एस टी पे पड़ना चाहिए, क्योंकि ये रेट डिफरेंस है। अगर आपका जो प्रोडक्ट एग्जाम्प्ट होता है, टैक्स फ्री का होता, तब आप सिंपल सौ रुपये को कस्टमर को क्रेडिट करके और रेट डिफरेंस के अमाउंट को डेबिट कर सकते थे सौ रुपये को। जबकि ये जो प्रोडक्ट है, कीबोर्ड का जो आइटम है, ये 18% जीएसटी की टैक्सेबल वैल्यू का है, तो इसलिए हमें टैक्सेबल ही यहाँ पर क्रेडिट नोट इश्यू करके देना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ वो भी कर लेना, क्योंकि आगे भी आपके लिए हम इसी टाइप की वीडियो लाते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।